क्वेश्चन है five sine square theta equals to three into one plus cos theta है। थीटा जो है ज़ीरो और ये नाइन्टी के बीच में तो cosec theta plus cot theta की वैल्यू आपको फाइंड। साइन स्क्वायर थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ? वन प्लस वन माइनस का कोस स्क्वायर थीटा। मैंने ये बहुत बार आपको समझाया है कि sine square theta plus cos square theta ये वन होता है। अगर मैं यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा को लिखना चाहूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस का कोस स्क्वायर थीटा। तो यही चीज़ को मैं यहाँ पर लिखूँगा, फाइव को यहाँ से इधर लाता हूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस का कोस स्क्वायर थीटा, क्योंकि सारे टर्म को मैं एक में लाना चाहता हूँ, ठीक है। और ये हो जाएगा क्या आपका थ्री हो जाएगा, जब इधर लाएंगे तो हो जाएगा माइनस का थ्री और ये भी माइनस का three cos theta equals to zero. अब यहाँ से देखो फाइव माइनस का five cos square theta minus का ये मैं इसको यहाँ पर लिखता हूँ थ्री cos थीटा और ये माइनस का थ्री इक्वल्स टू जीरो। पाँच में से तीन जाएगा प्लस का दो आएगा, अगर ये हो जाएगा माइनस का five cos square theta minus का थ्री cos थीटा प्लस का दो इक्वल्स टू जीरो। अब माइनस को मैं कॉमन लूँगा तो हो जाएगा कि आपका five cos square theta plus का थ्री कॉस cos theta minus का टू इक्वल्स टू जीरो। अब यहाँ से ध्यान से देखोगे तो ये क्या हो गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन के आ गया। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, जोड़ने घटाने पर कितना आना चाहिए, तीन और गुना करने पर दस आना चाहिए। तो मैं इसको लिख सकता हूँ five cos square theta plus में फाइव cos थीटा माइनस का टू cos थीटा माइनस का टू इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। यहाँ से मैं फाइव cos थीटा को कॉमन लूँगा, फाइव cos थीटा को, तो ये निकल कर आएगा क्या आपका cos थीटा प्लस का वन, और यहाँ से माइनस टू को मैं कॉमन लूँगा तो ये निकल कर आएगा cos थीटा प्लस का वन। cos थीटा के यहाँ से दो वैल्यू निकल कर आएगी, एक तो फाइव cos थीटा माइनस का टू इक्वल्स टू जीरो, दूसरा निकल कर आएगा cos थीटा प्लस का वन इक्वल्स टू जीरो। ये सारे स्टेप्स में बहुत सारे स्टेप्स जो है आप स्किप कर सकते थे, पर मैं आपको समझाने के लिए सारी चीज़ लिख रहा हूँ। यहाँ से cos थीटा इक्वल्स टू निकल कर आ जाएगा आपका दो बटे में पाँच, यहाँ से cos थीटा इक्वल्स टू निकल कर आ जाएगा माइनस का वन। माइनस वाली वैल्यू को हम कंसिडर नहीं करेंगे, प्लस वाली वैल्यू को कंसिडर करेंगे क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है। अब देखो यहाँ से एक राइट एंगल ट्रायंगल है और cos थीटा क्या होता है, cos थीटा होता है कि आपका बेस अपॉन में हाइपोटेनस, अगर बेस आपका दो है हाइपोटेनस पाँच है तो ये कितना हो जाएगा आपका रूट अंडर पच्चीस माइनस चार हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। हमें पूछा क्या है, कॉसेक थीटा पूछा है। कॉसेक थीटा होता है हाइपोटेनस अपॉन में परपेंडिकुलर यानी कि पाँच बटे में ट्वेंटी वन। कॉट थीटा होता है बेस अपॉन में परपेंडिकुलर यानी कि टू बटे में ट्वेंटी वन। इसको हम करेंगे तो सात बटे में ट्वेंटी वन आएगा, root under twenty one. Further इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो पूरे के रूट में हम सात बटे में तीन इसको लिख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।